हेलो बच्चों, तो अब समय है ये जानने का कि हमने पाठ को कितना समझा। यही से लेकर तुरीय तक है इसमें। एक पदेन उत्तरत शास्त्रम काव्यम च कस्य भेदौ। शास्त्र और काव्य किसके भेद है? ये ना शास्त्रम काव्यम किसके भेद है? यही ही वांग्मयम उपयता शास्त्रम काव्यम च। तो यहाँ निश्चय ही साहित्य के दो भेद है, वांग्मय के दो भेद है। तो हमारा उत्तर क्या होना चाहिए? वांग्मयम। तुरीय वेदा का चौथा वेद कौन सा है? ऋग यजुर साम वेदास्त्रयी। ऋग यजुर और साम तीन वेद है। आथर्वण च तुरीय, तो क्या होगा? आथर्वण। काव्यम कतिविधम, काव्य कितने तरह का है? यही से पता चल रहा है काव्य कितनी तरह का है, दृश्य और श्रव्य। तो कितनी तरह का पूछा तो क्या लिखेंगे? द्विविधम। पूर्ण वाक्य उत्तर, पूरे वाक्य में उत्तर दो। शास्त्रम कतिधा विभज्यते नामोल्लेख पूर्वकम लिखत। शास्त्र को कितने प्रकार में बांटा गया है, नाम नाम पूर्वक, नाम का उल्लेख पूर्वक लिखो। शास्त्र को शास्त्रम द्विधा, शास्त्र को दो भागों में बांटा गया है, अपौरुषेयम पौरुषेयम च। ये हमारा उत्तर है। कीदृशम ग्रंथम ब्राह्मणम, कैसा ग्रंथ ब्राह्मण ग्रंथ कहलाता है? मंत्राणाम स्तुति निंदा व्याख्यान विनियोग ग्रंथो ब्राह्मणम। मंत्रों की स्तुति करने वाला, निंदा करने वाला, व्याख्या करने वाला, प्रयोग बताने वाला ग्रंथ ब्राह्मण कहलाता है। निर्देशानुसारम उत्तरत द्विविधा इति विशेषण पदस्य किम विशेष्यमत्र? श्रुति पुनः द्विविधा, तो ये द्विविधा पूछा है तो हमारा उत्तर होगा श्रुति। चतुर्थ इति अर्थे किम पदम अत्र आगतम। चतुर्थ के लिए यहाँ कौन सा पद आया है? चतुर्थ के लिए कौन सा पद आया है? ये तो याद हो गया होगा सबको, तुरीय शोभनम। तो इसकी उत्तर कुंजिका देख लेते हैं बच्चों। बेटा ये इसकी उत्तर कुंजिका है। बेटा ये उत्तर कुंजिका में ये दिया हुआ है ना शास्त्रम, अगर द्विधा होगा तो शास्त्रम होगा और द्विविधा होगा तो श्रुति होगा। तो यहाँ पर ये गलती हुई हुई है, इसको ठीक कर लोगे। तो अब एक पैराग्राफ और भी देख लेते हैं बच्चों। पंचमा वेदः कः कथितः? पंचमा वेदः कः कथितः? पांचवा वेद कौन सा कहा गया है? देख लेते हैं टेक्स्ट में से। पंचमो गेय वेदः मिला बच्चों, तो गेय वेदः, गेय वेद को क्या, गेय वेद को क्या कहते हैं? नाट्य वेद। तो गेय वेद भी लिख सकते हैं और नाट्य वेद भी। कति वेदांगानी, वेदों के कितने अंग हैं?
बिना पढ़े भी याद है सबको? षड अंगानी षड अंगानी। तो उत्तर क्या होगा? षड। सप्तम वेदांगम किम कथितम? सातवां वेदांग किसे कहा गया है? अगर तुमने लेसन पढ़ा होगा तो तुम्हें याद होगा, उपकारक होने के कारण अलंकार को सातवां वेदांग कहा गया है। तो हमारा उत्तर क्या होगा? अलंकार। के उपवेदा कथिता। उपवेद कौन कौन से कहे गए हैं? इतिहास वेद, धनुर्वेद, गंधर्व वेद, आयुर्वेद च उपवेद। आचार्याणाम मते कानि वेदांगानि सन्ति। आचार्यों के मत में कौन कौन से वेदों के अंग हैं? कौन कौन से वेदों के अंग हैं? शिक्षा कल्प व्याकरणम निरुक्तम छंदो विचिति ज्योतिषम च षड अंगानि इति आचार्याः। पंचमो गेय वेद अनयो पद्यो विशेष्य पदम किम। इसको ध्यान से देखो बच्चों, अन्यो पद्यो मतलब इन दोनों पदों में से तो कहीं जाने की जरूरत नहीं है। पांचवा गेय वेद, गेय वेद कौन सा है? पांचवा। तो गेय वेद की विशेषता बताई, यानी कि ये विशेष्य हो गया और ये पंचमा विशेषण। गीतानि इति अस्य पदस्य विलोम पदम किम प्रयुक्तम। गीतानि जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, क्या होना चाहिए? अगीतानि, अछंदासी अगीतानि। तो क्या उत्तर होगा? अगीतानि। तहा संगीत्या सामानि, तहा इति सर्वनाम पदम काव्यः प्रयुक्तम। यहाँ पर तहा सर्वनाम पद किसके लिए आया है? उन ऋचाओं में से जो गाए जाए वे सामवेद है। ऋचाओं में से भी, ठीक है, तो ऋचाओं का क्या होगा? ऋचाभ्य या ऋग्भ्य। अभिचाकशीति इति क्रियापदस्य कर्तृपदं किं प्रयुक्तम। अभिचाकशीति ये क्रियापद है, तो इसके लिए कर्ता पद क्या आया है? अनशनन अन्यो अभिचाकशीति। अनशनन न खाता हुआ अन्य, अन्य यानी अन्य परमात्मा, अन्य परमात्मा न खाता हुआ भी प्रकाशित रहता है। तो कर्ता कौन होगा? अन्य। उत्तर कुंजिका देख लेते हैं बच्चों, ये इसकी उत्तर कुंजिका है बच्चों, यहाँ से आप अपने उत्तर चेक कर सकते हैं। तो अगली वीडियो में हम देखेंगे लेसन का अगला पार्ट। तो आज के लिए इतना ही।